पुतिन का सरदर्द अब लंबी खिच रही लड़ाई है और इसकी वज़ा है यूक्रेन के मददगार इसलिए अब वो पुतिन के प्राइम टागट बन गए हैं ब्लैक सी में रूस के युद्धपोत पर ड्रोन अटाक के बाद से माहौल गर्म है रूस ने दावा किया है कि ब्रिटन की रॉयल नेवी की मदद से ही यूक्रेन ड्रोन अटाक की हिम्मत जुटा सका ब्रिटन को निशाने पर लेते हुए पुतिन ने अब बेलारूस में हाइपोसॉनिक मिसाईलों वाले जेक तैनात कर दिये हैं ब्रिटन के खिलाफ पुतिन की ये अग्रेसिव नीती अमेरिका और नाटो को डरा रही है अमेरिका को लग रहा है कि पुतिन नाटो पर अटाक की शुरुआत ब्रिटन से करेंगे इसलिए अमेरिका ने ब्रिटन को बारूदी कवर देना शुरू कर दिया है प्रिटन पर पुदिन और बाइडन की घेरे बंदी ये बता रही है कि युक्रेन वार के शोले यॉरप पहुँच चुके है लंदन से सिर्फ अठारा सो किलोमीटर दूर पेलारूस पुदिन के ब्रिटन अटेक प्लान का पहला सबूत यहीं दिखा है ब्रिटिश खुफिय अजेंसियों ने सैटलाइट इमेज का विशलेशन किया तो पता चला कि यहां मिक 31 के फॉक्स साउंड जेट की तैनाती है हर फाइटर हाइपोसोनिक ब्रिजाइल से लैस है रूस के इन ब्रिजाइलों की रेंज 2000 किलोमीटर है यानि पुदिन के अटेक औरडर पर साइन करने का मतलब है सिर्फ 9 मिनिटों में लंदन में तबाह बेलारूस के एर बेस पर मौजूद मेजाइलों को दुनिया के किसी भी एर दिफेंस से नश्ट करना नामुम्किन रूस के ब्रिटिन प्लैन का ये बहुत छोटा सा हिस्सा है लेकिन तयारी दूसरी तरव भी चल रही है बहा युद्ध की ये तयारी सूपर पावर अमेरिका कर रहा है अमेरिका ने अपने स्ट्राइक ग्रूप को यूरोप के लिए रवाना किया है इस फ्लीट में सबसे आगे है अमेरिकी विद्वनसक सूपर कैरियर यूएसस जेराल्ड आर फोर्ड ये अइर्ग्राफ कैरियर के पीछे चल रही है मिजाइल क्रूजर यूएसस नॉर्मांदिय पैलिस्टिक बिजालो से लैस युद्धपोत समंदर से किसी भी देश पर कहर बरपाने में सक्षम है और इसी फ्लीट के साथ आगे बढ़ रही है परमाडू अटैक से जमीन पर जलजला लाने की शक्ति वाली एक सबमरीन अमेरिका का जिराल्ड आर्ट फोर्ड समंदर में एक चलता फिरता एयर बेस है ये अपने साथ 90 फाइटर जेट्स और हेलिकॉप्टर्स लेकर चलता है एयर्क्राफ केरियर पर अमेरिका ने F-35C लड़ाकु विमानों को तैनात कर रखा है करीब 10 से 12 दिनों में ये स्ट्राइक ग्रुप्ट साउथ एंगलिन के पोर्ट्स माउथ के पास तैनात होगा योरोप में अमेरिका की अब तक की सबसे बड़ी तैनाती वजय हम आपको पहले ही बता चुके हैं परमाणु शक्ती से चलने वाला एरक्राफ्ट कैरियर और सब्मरीन यहां महीनों रह सकते हैं रूस और प्रिटन के बीच तलखी बढ़ने की वजय भी आपको बताएं रूस ने गुरुवार को प्रिटिश राजदूत को तलब किया युक्रेन के साथ मिलकर रूस के खिलाफ साज़िश पर विरोध जताया राजदूत के साबने कुछ लोगों ने प्रिटन विरोधी नारे भी लगा है राजदूत को प्रिटन एक आतनबादी देश है लिखा पोस्टर दिखाया रूस और ब्रिटन के बीच दुश्मनी का नया दोर 30 अक्टूबर से शुरू वा है युक्रेन ने क्रीमिया के सिवस्थपोल हार्बर पर रूस की ब्लैक सी फ्लीट पर मरीन ड्रोन से बड़ा हमला किया था इस हमले में रूस का एक जंगी जहाज और सी वैरियर को नक्सान पहुचा था युक्रेन के हमले के बाद रूस के रक्षा मंत्राले ने आधिकारिक बयान जारी कर कहा था कि ब्रेटिन की मदद से युक्रेन ने नौ ड्रोन और साथ अन्मैंट मेरी टाइम वैगल से ये हमला किया पुतिन को लग रहा है कि युक्रेन जैसा चोटा सा देश इतने बड़े अटैक की प्लानिंग नहीं कर सकता है रूस को लगता है कि सब ब्रिटिश रॉयल नेवी की वज़े से हुआ है रूस को लग रहा है कि ब्रिटिश रॉयल नेवी ने युक्रेन के पहाने रूस के युद्ध पोत पर अटैक किया है रूस के आरोपों के बाद ही ब्रिटिन के आसपास अमेरिका ने अपनी नेवी की तैनाती शिरू करती है अमेरिका ने USS Rhode Island सब्मरीन को भेजा सब्मरीन जिब्राल्टर के पोर्ट पर तैनात की जाएगी ये OEO क्लास की बैलिस्टिक मिजाल सब्मरीन है अमेरिका की सब्मरीन पर Trident 2 मिजालों के तैनाती है अमेरिका की बेचैनी की बड़ी बज़े इस वक्त ब्रिटिन में मजी सियासी मधल मधल भी है अमेरिका जानता है कि ब्रिटिन इस वक्त अपनी आंतरिक समस्याओं को सुलजाने में लगा है और इसी का फायदा उठाकर मोतिन ब्रिटिन पर अटैक कर सकते है पुतिन पिछले आठ महीनों से नेटों के खिलाफ एक्षिन प्लान तैयार कर रहे हैं लेकिन अब तक पुतिन के खुआश अधूरी है अब रिटन पर अटैक करके पुतिन नेटों को बहुत बड़ा मेसेज दे सकते हैं यूर मोट, DV9, हारत वच झाल झाल